डी फार्मा के बारे में बात करें तो डी फार्मा को इंगलिश में डिपलोमा इन फार्मेसी और हिंदी में फार्मेसी में डिपलोमा कहा जाता है ये pharmacy के छेतर में दो साल का course होता है जिसमें आपको दवाई से जुड़ी हर तरह की जानकारी पिरदान की जाती है जैसे कि दवाई कैसे बनती है, दवा कैसे सुरक्षित की जाती है और साथ ही दवा के खुराक को प्योग कैसे किया जाता है और दवाओं की मार्केटिंग किस पिरकार की जाती है इससे जुड़ी से भी जानकारी आपको बताई जाती है क्योंकि pharmacy एक तरह से एक health का छेत्र है जिसमें कई पिरकार की दवाईयों पर experiment उसमें सुधार करने की कोशिस करते हैं Students यह दियाँ आप भी pharmacy की छेत्र में जाना चाहते हैं और डिफार्मा कोर्स करना चाहते हैं PCM या PCB विसाय के साथ बार्मिक अक्षा को पास करने के बाद डिफार्मा में एडविशन ले सकते हैं तो आए जानते हैं बीडियू में आगे डिफार्मा करने के लिए आपको कौन-कौन सी eligibility होनी चाहिए आपको कौन-कौन सी qualification होनी चाहिए सबसे पहले आपको वार्मिक अक्षा पास करनी चाहिए इसके बाद वार्मिक अक्षा में कम से कम 50% या 55% आपके अंग होने चाहिए यदि आप PCM या PCB सब्जेक्ट से बार्मिक पास हो तब भी और यदि आप PCM या PCB यानि कि Physics Chemistry Math और Physics Chemistry Biology सब्जेक्ट में बार्मिक पास कर चुके हो तो आप डिफार्मा में एडविशन ले सकते हैं यदि आप भी डिफार्मा कोर्स करना चाहते हैं तो आप बार्मिक अक्षा उत्रिण करने के बाद किसी सरकारी कोलिज या किसी प्राइवेट कोलिज से भी कर सकते हैं और यदि आप किसी सरकारी कोलिज से डिफार्मा कोर्स करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको entrance exam देना होगा क्योंकि entrance exam के लिए merit आदार पर ही आपको government college में admission दिया जाता है इसके अलावा यदि आप बिना entrance exam दिये college में admission लेना चाहते हैं तो आप किसी private college में direct admission ले सकते हैं लेकिन आपके लिए बेहतर होगा कि आप पिरवेश परिक्षा उत्रण कर college में पिरवेश लें जिससे आप GPAT, JEE, Pharmacy, AU, IME, UPSW, JEE, Polytechnic आदी जैसे entrance exam उत्रण कर college में पिरव दिफार्मा कोर्स की fees सरकारी college में 40,000 से 45,000 के करीब होती है और अगर private college की बात करें तो private college में इसकी fees 80,000 से 1,000,000 के आसपास होती है लेकिन ध्यान रहेगी किसी भी college में admission लेने से पहले उस college की fees की भी जानकारी आपको ले लेनी चाहिए और दोस्तों आपको एक बार फिर बता दू कि अगर आपको इसकी जानकारी लेना चाहते है यानि कि आपको डिफार्मा करने के लिए क्या क्या करना होगा तो इसके बारे मैं आपको एक बार बता दू कि डिफार्मा कोर्स करने के लिए आपको सबसे पहले बार्मी किलास physics chemistry mathematics या physics chemistry और biology subject से पास होना चाहिए और साथ ही बार्मी कक्चा में कम से कम 50-55% आपके अंक होने चाहिए और गाइस यदि आप किसी सरकारी कोलिज से डिफार्मा कोर्स करना चाहते हैं तो आपको entrance exam अच्छे अंकों के साथ पास करना होगा क्योंकि कोलिज में पिरवेश आपके entrance exam की योग्यता के आदार पर ही यशे कोलिज हैं जहां से डिफार्मा का कोर्स किया जा सकता है इसके अलावा आप इसे किसी private advisor कोलिज से करना चाहते हैं तो आपको यह कोई नियमित रूप से करना चाहिए जिससे आपको सभी दवाव के जनकारी मिल सके अगर आपका admission डिफार्मा कोर्स करने के लिए तो आपको एक जरूरी बात बला दूँ कि डिफार्मा कोर्स जो है दो साल का एक कंप्लीट कोर्स है जिसमें आपके लगबग एक साल में आपको फाइनल एक्जाम देने होते हैं अनि कि हर साल आपके हर वर्स में आपके एक्जाम होते हैं और कोलिज के बात करें तो कोलिज मे सिटी टैस्टों में आपकी अच्छी तरह से तयारी हो जाती है तो आपको फाइनल एक्जाम देने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं होगी और गाइस जब आप डिफार्मा के फाइनल एक्जाम दे देते हैं उसके बाद आपको डिफार्मा कोर्स की सफलता पूरुबग पूरा कर लेते हैं तो उसके बाद आपको तीन महीने की इंटर्शिप भी करनी होती है और इंटर्शिप करने के बाद ही आपको डिफार्मा का पिर्माण पत्री आपको certificate मिलता है जिसके बाद आप किसी भी सरकारी संस्थान या किसी निजी संस्थान में फार्मेसी की नोकरी करने के लिए आविदन कर सकते हैं ये फिर आप अपना खुद का medical shop भी खोल सकते हैं और गाइस बात करें कि डिफार्मा के एडविशन कब से start होते हैं तो आपको बता दू कि अपर रहल में examination form को फिल करने के लिए procedure तयार हो जाता है और जून में आपका लगबग admit card तयार हो जाता है और जून में ही आपके लगबग exam start होने start होते हैं लगबग तीन महीने में आपका पूरा procedure complete होने के बाद और जुलाई और अगस्त में आपके admission start होते हैं और तीन महीने आपके admission की फिरकेरिया चलती है लेकिन कुछ-कुछ college की बात करी जैसे कि private college हो में इसके लगबग date कुछ भी बढ़ सकती है तो guys अगर आप भी defarma में admission लेना चाहते हैं इस्टोरेंट्स यदि आपने PCB या PCM से 12th किया है तो आप defarma course में admission ले सकते हैं इस्टोरेंट्स यदि आपको defarma करने के लिए कोई doubt हो तो हमें comment works में बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करना और चैनल को subscribe कर देना